नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। बाजार बहुत भयंकर गिरावट है। इस गिरावट को मैं बड़ा नाम इसलिए देना चाहता हूं क्योंकि ग्लोबल मार्केट से आपको कोई भी नेगेटिव संकेत नहीं मिल रहे हैं। हम अपने चौदह दो सौ पचास के बहुत बड़े सपोर्ट को टेस्ट करते हुए लगातार कुछ समय बिता रहे हैं। अभी पहले हम आपको ग्लोबल मार्केट्स का हाल चाल दिखाना चाहेंगे। देखिए ग्लोबल मार्केट्स में जापान की बाज़ार हो गई, मैं एशिया बाज़ार को यहाँ पर आपके सामने रखा हूँ। देखिए एशिया बाज़ारों को लगभग लगभग बाज़ारें पॉजिटिव हैं, जो नेगेटिव है बहुत ही छोटा नेगेटिविटी हमको दिखा रहा है। अब ये पॉजिटिविटी अगर है एशिया की बाज़ारों में जो कि डायरेक्टली हमसे कनेक्टेड है, आपने देखा अमेरिका की बाज़ार ऑल टाइम हाइज लगाते हुए क्लोजिंग दी थी पिछले हफ्ते। अभी फ्यूचर्स ट्रेड हो रहा है लेकिन नॉर्मल मार्केट उनकी अभी ओपन नहीं हुई है। वो भी ओपन होगी तो कुछ बहुत बुरी ओपनिंग उनकी नहीं होने वाली है। मतलब क्या है, ग्लोबल मार्केट से हमको कोई भी नेगेटिव संकेत नहीं मिल रहे हैं। सारी बाजारें या तो पॉजिटिव हैं या तो फ्लैट हैं, ठीक है। और हम क्या कर रहे हैं, हमें आप देख लीजिए, हम ढाई पौने तीन परसेंट नीचे ट्रेड कर रहे हैं। निफ्टी इंडेक्स की बात हो रही है, बैंक निफ्टी की बात करेंगे वहाँ तो पाँच परसेंट का बुरा हाल है। ये तबाही क्यों? देखिए एक न्यूज आपने पढ़ी होगी, आई होप आपने पढ़ी हो। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, OXYGEN SHORTAGE, मतलब ऑक्सीजन ख़त्म। और जो स्टेट्स हैं, दिल्ली तो बोल दिया कि हमारे यहाँ ऑक्सीजन इमरजेंसी रूप में ख़त्म है, हमें चाहिए, इतने भयंकर केसेस आ रहे हैं, हम हैंडल नहीं कर सकते। अब सोचिए दिल्ली जैसे स्टेट्स का ये हाल है तो अन्य स्टेट्स में कितनी बड़ी दिक्कत हुई होगी आपको पता है। सारी बातें आप डिकोड कर सकते हो, कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। सबसे ज़्यादा डेवलप्ड स्टेट्स में आता है दिल्ली, और उसके बावजूद भी इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा कि कोविड पेशेंट्स को वो नहीं संभाल पा रहा है। तो ख़तरनाक सिचुएशन तो है, और इसीलिए अलर्ट अलर्ट अलर्ट, लगातार हमको अलर्ट रहने की ज़रूरत है। आपने देखा होगा कि ग्लोबल मार्केट से हम बाजार की ओपनिंग डिकोड करते हैं और बिल्कुल फेल हो जा रहे हैं उसमें। क्यों? क्योंकि हमारे अपने कारण इतने बड़े हो गए हैं। पूरे दुनिया के जो विदेश विदेश मंत्रालय दुनिया भर का, उनमें से कुछ कंट्रीज ऐसी कह रही हैं कि इंडिया में जो ये केसेस बढ़ रहे हैं, जो इंडिया का कोरोना म्यूटेंट है, ये पूरी दुनिया के लिए खतरा हो सकता है। अब पूरी दुनिया को अलर्ट मोड में डाला जा रहा है। सोच लीजिए कारण क्या है, कारण हम हैं। अब खतरनाक सिचुएशन तो है, तो आपको अपने एंगल से संभालना है। मैंने पिछले समय में कुछ वीडियोज आपको दी हुई हैं जिनसे आप कम से कम अपने आप को ये आ, बता सकते हो कि आप एक ट्रेडर हो या इन्वेस्टर हो। ट्रेडर हो तो आपको क्या करना है, इन्वेस्टर हो तो आपको क्या करना है, वो आप ज़रूर यूज कीजिएगा उन वीडियोज़ में जो भी बातें आपको बताई गई हैं। आज की अगर बात करें तो चौदह दो सौ पचास हम बहुत बड़े क्रूशियल सपोर्ट पर खड़े हैं। और याद रखिएगा, जब ऐसा कोई सपोर्ट आता है और उसके नीचे ज़रा सी भी बाजार जाती है तो बड़े रूप में शॉर्ट्स क्रिएट होते हैं। अब ये शॉर्ट्स जब कटते हैं तभी पॉजिटिव मोमेंटम आता है, जिसको हम शॉर्ट कवरिंग के रूप में जानते हैं।
लेकिन अब आप एक बात सोचिए कि ऊपर जाने के लिए हमारे पास पर्सनल कारण तो बचे नहीं। HDFC bank जैसे बैंक्स जो हैं वो प्रोविजनिंग बढ़ा रहे हैं क्योंकि सेकेंड वेव को देखकर उनका भी कॉन्फिडेंस ढीला हुआ है और आ, उनको पता है कि किस तरीके से एनपीएज को उन्हें डिक्लेयर करना पड़ेगा। और जब HDFC bank जैसे बैंकों का यह हाल है तो फिर अन्य छोटे मझोले बैंकों का क्या हाल होगा आप समझ सकते हो। तो अलर्ट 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 ही हमको रहना है। अब पैसा बनेगा कहाँ से, ये भी तो आपको बताना है। क्या पैसा बनाने के लिए हम फार्मा इंडेक्स में जाकर कूद जाएं, जो कि बहुत ही बेहतरीन ट्रेड करता हुआ हमको दिखाई दे रहा है और पिछले कुछ दिनों से तो किसी की अगर चांदी है तो वो है फार्मा इंडेक्स। आप यहाँ पर देख सकते हो। क्या यहाँ पर हमको एंट्री लेनी चाहिए? केवल ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से इन्वेस्टिंग मत कर जाइएगा कि नहीं नहीं मैं फार्मा खरीदूंगा, पूरी दुनिया बर्बाद हो रही है, फार्मा ही बचाएगा तो हम फार्मा के स्टॉक्स खरीद लेते हैं। नहीं, ये मत करिएगा। अगर कर रहे हो, किसी ट्रेंड पे ट्रेड मिल रहा है तो आप उसी हिसाब से ट्रेड ले लीजिएगा। इन्वेस्टमेंट के बारे में मत सोचिएगा। फार्मा बुलिश है, बिल्कुल होना भी चाहिए। आपको पता है क्यों बुलिश है और क्या सारे कारण हैं। अभी सिचुएशन अंडर कंट्रोल तो है नहीं, लेकिन अगर होगी तो आ, फार्मा इंडेक्स में जो स्टॉक्स हैं वही करने वाले हैं। उसके अलावा भी बहुत सारी कंपनियां हैं। खैर, यहाँ पर आपको मैं एक सिर्फ सलाह दे रहा हूँ कि ऐसा मत करिएगा, घुस जाइए और फिर यहाँ पर फंसने की जिम्मेदारी आप खुद ही लेंगे। ठीक, अब बात करेंगे बैंक निफ्टी की। वो जो अपना पिछला स्विंग लो था उसको तोड़ चुकी है। ये सिचुएशन अच्छी नहीं है और इसको तोड़ने का सबसे बड़ा श्रेय जाता है HDFC bank को, जिनके रिजल्ट अच्छे नहीं आए। ये तो ठीक है, स्टेबल हो गया क्योंकि सबको पता है कि HDFC bank आने वाले समय में सिचुएशन कंट्रोल कर लेगा। अब इसके अलावा जो प्राइवेट बैंक्स हैं उनकी गिरावट तो देखिए आप, HDFC bank तीन परसेंट गिरता है, अन्य बैंक चार पाँच परसेंट गिर जाते हैं और छोटे छोटे बैंक्स तो छः छः सात सात परसेंट गिरे हैं। IDFC FIRST BANK जिनकी क्वालिटी बेहतरीन मानी जाती है। तो क्या कर सकते हैं आप? हम आप कुछ कर सकते हैं? नहीं। सेंटिमेंट ख़राब होगा, हम आप कुछ नहीं कर सकते। अब आप खुद ही सोचिए, ऑक्सीजन जब ख़त्म हो जा रही है तो कैसे आप पेशेंट को हैंडल करोगे? कोई भी दवा खिला दो, ऑक्सीजन की कमी रहेगी, कोई भी दवा असर कर सकती है? नहीं कर सकती। मुझे नहीं पता, मैं फार्मा से इतना बिलोंग नहीं करता हूँ मेडिकल सेक्टर से, लेकिन जहाँ तक मैं जानता हूँ यही बात है। अब कुछ आर्टिकल्स पढ़ने पड़ेंगे उस पर ज़्यादा समझ डेवलप करने के लिए। बाकी अगर आप इंडेक्सेस की बात करोगे, फार्मा इंडेक्स यही आज बचा रहा है बाज़ार को, बाकी बचा क्या रहा है? आज अगर ये डाउन होता तो बाज़ार और भयंकर रूप से डाउन होती। अब सोचिए कि अगर ग्लोबल मार्केट से नेगेटिव संकेत हमको मिल रहे होते तो हम तो हम कहाँ होते, आप सोच भी नहीं सकते। ग्लोबल मार्केट्स में सारी बातें नॉर्मल हैं और उसके बावजूद भी हम ढाई परसेंट नीचे हैं। ये बहुत रिस्की कहानी है, बहुत ज़्यादा रिस्की। क्या यहाँ पर मैं सब कुछ बेचने को बोल रहा हूँ? नहीं, ये तो मैं बोल ही नहीं रहा हूँ। वीडियोज़ अवेलेबल हैं, ज़रूर देखिएगा। इन्वेस्टिंग के लिए सस्ता स्टॉक ढूंढिएगा, ट्रेडिंग के लिए ट्रेंड ढूंढिएगा। हम मिलेंगे फिर से, कोई क्वेश्चन हो तो नीचे पूछिएगा। नमस्कार।